हे अब्रिवन आज है वर्ल्ड इंवार्मेंट डे और इस वार इंवार्मेंट डे की थीम है बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन तो आएए अपना चोटा सा कॉंट्रिबुशन हम भी दे दे वैसे तो हम ज्यादा कुछ कर नहीं सकते बस अपने घर में जो यह प्लास्टिक है रियूश हम कर सकते हैं और इसे इस तरह रियूश करके इसमें पेंट वागेरा करके कुछ भी कार्टून वागेरा बनाके आप इसमें प्लांट लगा सकते हैं इस तरह से आप कॉंट्रिबुशन दे सकते हैं इंवार्मेंट के लिए और प्लास्टिक आज के टाइम पे बह हेट्टर करने के दिसामें अपनी बहुत बड़ी भूमी का निभा सकता है तो इस तरह से आप इन सब में पेंट कर दीजिए जितने भी आपके घर में इस तरह से डिब्बे होते हैं जरूरी नहीं आपको गमले लाने की जरुबत है प्लांट लगाने के लिए और इस तरह से आप कुछ ऐसे कार्टून का लुक या डॉल वाला लुक कुछ भी दे सकते हैं और इसके बाद आप इसमें प्लांट लगा लीजिए प्लांट लगाने के लिए मैं इसमें राइसस्क और कोको बीट और थोड़ा बर्मी कंपोस्ट मिलाया है जिससे हमारी सॉइल हलकी होगी और इसके बाद इसमें कोई भी प्लांट लगा दीजिए और इसे हैंक कर दीजिए और साथी ये दिखने में भी खुबसूरत लगता है इस तरह से अगर आप प्लास्टिक रियूज करके कुछ बना लेते हैं और इस तरह से इसे हैंक कर दीजिए आप इसमें कलर कर सकते हैं यह के लुग अगर आप करना चाहते अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें पिर पहल Только करते हैं उसे वह सब्सक्राइब तर्षब्साइब का अज़ाता है और काफी तक यह कमर्ण चल जाते हैं तो यह कुछ अगिम्र में कुछ खाना वगदा अगर और करवाते हैं तो फीम आये वे थे और इने भी मैंने इस तरह से पेंट वगदा कर दिया है और इस में चोटे-चोटे अभी गर्मियों के जैसे seasonal flowers पॉर्टुला का मौस रोजी से बोलते हैं वो सब लगा सकते हैं ये काफी खुबसूरत लगते हैं इवन आप इसमें जेड वगेरा की cutting भी लगा सकते हैं और इस तरह से इसमें eyes वगेरा बना दीजे थोड़ी बहुत अपनी creativity दिखा के उसके बाद ये थोड़ा कार्टून वाले character लगते हैं और बहुत जादा खुबसूरत लगते हैं और मेरे को तो कार्टून character काफी पसंद भी है और इस तरह से मैं इसमें color वगेरा सब कुछ कर दिया है और एक बात और आप इसमें normal ही जो plant होते हैं flowering के या decoration वाले evergreen permanent जो plant होते हैं उसी type के plant लगाईए सबजी वगेरा इसमें मत लगाईए plastic में क्योंकि फिर plastic में chemical वगेरा भी होता है फिर वो धूप में react करके vegetables वगेरा में मिटी वगेरा में मिल जाएगा उससे फिर आपकी health के लिए वो harmful है इसलिए आप इसमें flowering plant ज्य और इसी soil भी डाली है क्योंकि यह तो मुझे ऐसे ही रखना है दिवार पर बाकि अगर आपको हैंग करना है तो आप soil को हलकी कर सकते हैं जिस वज़े से आसानी से हैंग हो जाएंगे और इसमें मैं लगा रही हूं मॉस रोज मॉस रोज अभी गर्मियों का बहुत अच्छा इसमें प्लांटर के बाद आपको जहां पर इन्हें रखना है सकते हैं आप चाहिए तो इने एक साथ भी रख सकते हैं जब ये थोड़े प्लांट इसमें जो लगी है वह थोड़ा बड़े हो जाँगे फिर ये प्लांटर और बीजयादा संदर लगेंगे और इसमें ड्रे और यह देखने में काफी खुबसूरत लगते हैं प्लास्टिक के पॉर्ट से भी ज्यादा अच्छे मुझे यह लगते हैं जो मैं रियूज करके बनाती हूं क्रेटिविटी से और इस तरह से आप भी बना सकते हैं आपको कोई भी गमला लाने की जर्वत नहीं है ज्यादा प हवा चलती है तो फिर इनके जो यह पैर हाथ वगयरा बनाए हैं यह सब ऐसे हिलते रहते तो यह भी काफी संदर लगते हैं और साथ ही आप इसमें ना विंड चेन वगयरा भी लगा सकते हैं जिससे हवा आईगी तो फिर वह फिल भी कर सकते हैं और आपको बहुत अच्छा साउंड भी आएगा साथ ही और इस तरह से हमने प्लास्टिक का रियूज किया है आप भी इस तरह अपने गार्डन को सजा सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और वीडियो सेर कीजिए थैंक यू